Hello Everyone, तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। और आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं class 12 की English के बुक flamingo का एक पोएम। ये सेकंड पोएम है, इससे पहले मैं एक ऑलरेडी पोएम आप लोगों के साथ डिस्कस कर चुका हूँ और सारे चैप्टर भी डिस्कस कर चुका हूँ। तो आज जो है वो हम करने वाले हैं An Elementary School Classroom in a Slum. यानी स्लम का मतलब तो आपको पता ही है, झुग्गी झोपड़ी होती है, है ना, गरीब इलाका होता है, झुग्गी, अ, झोपड़ी वाला इलाका जो होता है, वहाँ पर जो Elementary School है, Elementary School होता है पहली क्लास से छठी या आठवीं क्लास तक का स्कूल, फर्स्ट से एट या सिक्स, आप इस तरीके से कह सकते हो, सिक्स टू एट्थ भी हो सकता है ना। तो फर्स्ट क्लास से लेकर के यानी कि प्राइमरी क्लास से लेकर के एट्थ क्लास तक के जो स्कूल होते हैं वो हमारे Elementary School कहलाते हैं। तो एक झुग्गी झोपड़ी में एक ऐसा ही स्कूल है, उसकी एक क्लासरूम के दृश्य को, एक हमारे सी-, सीनरी को हमें क्या किया गया, सीनरी नहीं बोलोगे, सीनरी तो ब्यूटीफुल होती है, सीन को एक्सप्रेस किया गया है इस पोएम के अंदर। इस पोएम के राइटर है स्टीफन स्पेंडर, और आप लोगों को पता है कि आपको पोएम एंड राइटर का नाम याद होना चाहिए, तो आप याद कर लेना स्टीफन स्पेंडर। अब जरा इनके बारे में जान लेते हैं कि स्टीफन स्पेंडर थे क्या और कौन थे। तो Stephen Spender pioneered a poetic movement in the 1930s, यानी 1930 के दशक में स्टीफन स्पेंडर जो है वो एक अलग ही तरह की प-, अ, पोएटिक मूवमेंट लेकर के आए थे, एक अलग तरह की कविता लेकर के आए थे और उसमें उन्होंने महारत हासिल कर ली थी, वो पायोनीर बन गए थे उस चीज के, ठीक है। As a poet he was sensitive and alive to the contemporary social and political problems. देखो मैं 1930 की बात कर रहा हूँ तो ये व-, फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के बाद और सेकेंड वर्ल्ड वॉर से पहले का टाइम है। ऑफ कोर्स वर्ल्ड में केओस था ही, तो उस टाइम पे जो सोशल एंड पॉलिटिकल प्रॉब्लम्स होती थी ये उनके ऊपर पोएम लिखते थे, जो सोशली भी होते थे वो सेंसिटिव होते थे और अलाइव होते थे। The poem An Elementary School Classroom in a Slum is perhaps the best example of Stephen's political voice reasoning throughout a poem. यानी कि ये जो पोएम है ये इनका एक बेस्ट एग्जाम्पल है काम का, किस तरीके से पॉलिटिकल लोगों पे क्या करते थे, व्यंग करते थे या फिर उनके बारे में लोगों को, जनता को बताते थे। ये written during the time of civil right movement in the United States, यानी ये किस टाइम पर किया गया है, सिविल राइट मूवमेंट के दौरान किया गया है। This poem is fitting both in its commentary about the race issue in American education and as a socialist proclamation against the capitalism and social injustice in general. यानी अगर इस पोएम की बात करें जो अमेरिका में एजुकेशन को लेकर के या फिर अमेरिका में बहुत सारे रेसेस को लेकर के, वाइट और ब्लैक, उस रेस को लेकर के, ब्लैक अमेरिकन वाइट अमेरिकन, तो ये रेस वाली जो प्रॉब्लम थी, इशू था, वो बहुत ज़्यादा था। कैपिटलिस्ट और सोशलिस्ट में बहुत ज़्यादा प्रॉब-, ज़्यादा प्रॉब्लम था। ये पोएम उन सब पे क्या करती है, ध्यान खींचती है।
The poet has done away with regular rhyme to denote social disorder, confusion and chaos. यानी पोएट ने जो हमारे राइम लिए बहुत ही नॉर्मल सी राइम है, इसके अंदर वो सोशल डिसऑर्डर को भी दिखाते हैं कि किस तरीके से समाज जो है वो बिखरा हुआ है, कितना कंफ्यूजन है और कितना केओस है। अगर मैं थीम की बात करता हूँ कि थीम क्या है इस पोएम की, तो the poet talks about the inequality prevailing in the primary education which has reduced the children of slums to a children of a lesser god. यानी कि ये बात कर रहे हैं कि किस तरीके से जो प्राइमरी एजुकेशन है उसमें जो बच्चों को मिलनी चाहिए शिक्षा, उसमें इतनी ज़्यादा इनइक्वालिटी आ गई है कि ये शायद किसी छोटे गॉड के बच्चे लगने लग गए हैं। यानी शायद हमारे दो गॉड हो गए, एक बड़ा गॉड जिसके बच्चे अमीर स्कूल में पढ़ रहे हैं, छोटा गॉड जिसके बच्चे यहाँ पर पढ़ रहे हैं क्योंकि ये तो दुनिया से ही अलग है। तो अब चलिए बात करते हैं, अब पोएम आप बुक से पढ़ सकते हो, पूरी तरह से एक्सप्लेन करेगा वहाँ पे। मैं आपको वो पॉइंट्स टू रिमेंबर बता देता हूँ जो इसमें बहुत ज़्यादा ज़रूरी है ध्यान रखने आपको, क्योंकि वैसे भी पोएम का आपको आंसर तो इन्हीं पॉइंट्स के थ्रू लिखना है, स्टैंजा पढ़ के आंसर लिखना है और ये आंसर लिखना है, तो पॉइंट्स आपको पता होने चाहिए। The poet describe the miserable condition of the children in a school located in a slum. यानी इस कविता में क्या होता है, जो हमारे पोएट हैं वो एक झुग्गी झोपड़ी में बसे हुए स्कूल के अंदर बच्चों की जो बुरी हालत है, मिजरेबल यानी बुरी हालत, दयनीय हालत है, उसको बताते हैं। दे आर माल न्यूट्रिशन यानी कि वो कुपोषित हैं, इल हैं एंड एक्सहॉस्टेड, थके हुए हैं। Their physical and mental growth are stunned, यानी उनकी जो शारीरिक और मानसिक ग्रोथ है वो रुकी हुई है, स्टन्ड है, वो हैरान है, है ना। The donation on walls of the classroom give us a glimpse of a prosperity which is a sharp contrast to, to their weak, grim, hollow and pathetic lives. अब जिन बच्चों ने वो देखी होगी, अंग्रेजी मीडियम देखी होगी, उन लोगों को बहुत अच्छे से पता होगा, इरफान सर की मूवी थी अंग्रेजी मीडियम, तो उसके अंदर बहुत अच्छे से उन लोगों ने ये देखा होगा, अंग्रेजी मीडियम, हाँ अंग्रेजी मीडियम थी, कि वो बोलते हैं एक स्कूल में जाता है डोनेट करने के लिए, तो वो बोलते हैं कि हम आपका नाम दीवारों पर लिखेंगे। तो ये उसी चीज़ के बारे में बता रहा है कि जो डोनेशन आई हुई है स्कूल के लिए, उनके नाम लिखे हुए हैं दीवारों पर, पर वो प्रॉस्पेरिटी यहाँ दिख ही नहीं रही है, क्योंकि वो कॉन्ट्रास्ट अच्छे से दिख ही नहीं रहा है। यहाँ तो ये वीक है, ग्रिम है, हॉलो, और इनकी लाइफ बहुत ही ज़्यादा पथेटिक है, यानी बहुत ज़्यादा दयनीय है। ठीक है, फिर बात करते हैं क्लासरूम में और क्या-क्या टंगा हुआ है। इवन शेक्सपियर्स बस्ट, यानी शेक्सपियर की जो बस्ट है, image of the world map है, बिल्डिंग विद डोम्स है, और ब्यूटीफुल टेरोसल वैली है। होता है ना क्लासरूम में चिपके हुए होते हैं, तो शेक्सपियर का बस्ट चिपका हुआ है, देन वर्ल्ड मैप चिपका हुआ है, बहुत सारे ब्यूटीफुल डोम्स चिपके हुए हैं, टायरोजल्स वैली के, ठीक है, ये सारी चीज चिपकी हुई है। And they do not offer, हालांकि इतनी सारी वर्ल्ड मैप भी चिपका हुआ है, लेकिन बच्चों को कोई होप नहीं है बिकॉज वो पुअर हैं और under, underfed and deprived in every way, यानी कि वो दबे हुए हैं, वो गरीब हैं, वो दबे हुए हैं, वो शोषित हैं, वो हर तरीके से। तो उनके अंदर ये जो वादियों की फोटो होती है जिसको देख के हमें लगता है कि हम भी काश हो जाए, ऐसा कोई होप है ही नहीं उनके दिमाग में, उन बच्चों के दिमाग में। Then the poet wants improvement in the quality of the lives of the slum children, यानी कि पोएट, अब जैसे आप लोग सोच रहे हो ये इतना बुरा है, उसी तरह पोएट भी चाहता है कि इन बच्चों की जो लाइफ है वो अच्छी हो, इंप्रूवमेंट आए, ठीक है। They must provided quality education so that they can make use of the opportunity the world offers, but this cannot be achieved unless the inspector and other policy maker make serious efforts towards this end. यानी कि वो चाहता है कि बच्चों को अच्छी एजुकेशन मिले, क्योंकि हमें पता है एजुकेशन इज इकलौती ऐसी चीज़ है जो लोगों को निचले स्तर से ऊपर के स्तर तक ला सकती है, दबे हुए लोगों को आगे ला सकती है। हमें पता है एजुकेशन इकलौती ऐसी चीज़ है जो दुनिया को अच्छा बना सकती है, और बच्चों को जो अपॉर्चुनिटीज दुनिया से मिल रही है वो उसको कैसे यूज करेंगे अगर उनके पास एजुकेशन ही नहीं होगी। तो ये चाहता है कि वो चीज़ें मिले, लेकिन जब तक जो वहाँ के अधिकारी हैं, जो नीति में बनाने वाले पॉलिसी मेकर है, वो जब तक ऐसा नहीं चाहेंगे तब तक तो ऐसा हो नहीं सकता है। उनके एंड से आना जरूरी है। Catacombs symbolize darkness and illiteracy which surrounds these children, but proper education will enlighten their lives. अब कैटाबॉम्ब्स जो है ना, कैटाबॉम्ब्स ये गलियारा टाइप का होता है। ये कैटाबॉम्ब्स अगर आप नेट पे डालोगे तो ये बेसिकली एक रास्ता टाइप का है, वो एक मंदिर के अंदर जाने का रास्ता है जो अंधेरे से भरा हुआ है। तो ये जो कैटाबॉम्ब वर्ड डाला गया है यहाँ पर यही सिंबलाइज करने के लिए डाला गया है कि ये लोग अज्ञानता से भरे हुए हैं, ये अंधकार से भरे हुए हैं और सिर्फ अच्छा एजुकेशन ही इनकी लाइफ को अच्छा बना सकता है, ठीक है। ये जो मैप है ये बेस्ट एग्जांपल है कि it tempts the aspire for the world, यानी कि मैप क्या दिखाता है कि बच्चों के अंदर दुनिया देखने की भावना जगे, ठीक है। लेकिन ये इनके लिए क्या है, which is unreachable for them, जो कि उनके लिए क्या है, अनरीचेबल है। अब बच्चे और कैसे दिखते हैं, तो they look captive within the dirty walls of the classroom, however their real world is outside the windows of the classroom and they need an exposure to the outside world. हालांकि वो एक कमरे के अंदर बैठे हुए हैं, लेकिन उसकी असली दुनिया तो खिड़की के बाहर है, जहां पर आप धुएं वाली देख रहे हो, गंदी बस्तियां देख रहे हो। हालांकि उनके लिए जरूरी है कि वो दुनिया को बाहर जाके देखें, it's very important for them.
In the long run, these children will be able to reap the benefits and write the history of power with development and prosperity. अगर हम लंबे समय की बात करते हैं तो यही बच्चे हैं जो कि बड़े होंगे, फिर वो अगर वो एजुकेटेड होंगे तो वो अपने बेनिफिट्स लेंगे और वो पूरी हिस्ट्री को दोबारा लिखेंगे और बताएंगे कि कैसे वो, वो अपना विकास कर सकते हैं, कैसे वो अपनी वृद्धि कर सकते हैं और कैसे वो प्रोपेंसिटी के साथ जी सकते हैं। The poet says, if a student studying in the slum are allowed education in the form of a free exploration, their language will gain the power and warmth of the sun. यानी कि पोएट बोलता है कि अगर ये स्टूडेंट जो है कि जो Slum में पढ़ रहे हैं, अगर इनको अलाउ कर दिया जाए कि आप फ्री एक्सप्लोर कर सकते हो दुनिया को, आप जाओ, आप कहीं भी पढ़ो, उनकी भाषा जो है ना उसमें एक ऐसी पावर आ जाएगी जब वो अलग जगह जाके दुनिया को देखेंगे, जब वो दु-, दुनिया को रियली एक्सप्लोर करेंगे, जब वो अपने अंदर की अपॉर्चुनिटीज को बाहर निकालेंगे, तो वो warmth as the, as the sun हो जाएंगे, यानी कि जैसे सन की गर्मी होती है वैसी पावर आ जाएगी उनके अंदर। They will acquire freedom of expression which will change their future and recreate history. यानी अगर उन्हें अपने अंदर की बात को आज़ादी मिल जाएगी, वो अपने अंदर की बात सबको बता सकें, तो फिर से हिस्ट्री को लिख देंगे। और ये पोएम के बारे में था। पोएम में यही इंपॉर्टेंट बातें बोली गई हैं। अब मैं कुछ पोएटिक डिवाइसेस है उनकी बात कर लेता हूँ, जो कि कौन-कौन सी पोएटिक डिवाइस इस पोएम में यूज हुई है। तो इसके अंदर एलिट्रेशन यूज हुई है, जैसे फार फार फ्रॉम और ब्रेक ओ ब्रेक ओपन, यानी कि ये जो शब्दों के साथ होता है कि एक ही शब्द बार बार आता है, मीनिंग चेंज होती है, ब्रेक ओ ब्रेक ओपन, ठीक है, ऐसे शब्द जो है ये एलिट्रेशन इन दो जगहों पर यूज की गई है। मेटाफोर आपको पता ही है कि श-, वो शब्द होते हैं जो कि जिस जगह पे लग रहे होते हैं वो उस जगह के लिए एक्यूरेटली सही होते हैं, हालांकि वो एकदम करेक्ट वर्ड नहीं होते। जैसे रैट्स आई, अब किसी बच्चे की चूहे की आंख थोड़ी ना होगी, लेकिन जैसे कि चूहे की आंख पनीर को देखती रहती है, रैट्स आई उस तरीके से बताया गया है। गस्टी वेव्स, ठीक है, ये भी क्या है, मेटाफोर है। इमेजिन क्या करवाया गया है, फादर, एक वर्ड जो है फादर, ये इमेजिन करवाया गया है। अ, ग्नैरलेड डिजीजेस, ये बीमारियों वाला जो है, squirrels game, tree roam, tree घूम रही है आसपास, लीड स्काई, यानी कि ये जो है ना मैंने बताया कि वो रिक्रिएट कर सकते हैं हिस्ट्री को, ये लीड स्काई के थ्रू ही बोला गया है कि वो आसमान में उड़ सकते हैं, आसमान के साथ चल सकते हैं। और स्पेक्टिकल्स ऑफ स्टील, ये जो है ये सारे शब्द क्या है, इमेजिन करवा रहे हैं, ये आ, इसलिए ताकि आप इमेजिन कर सको। इस पोएम के अंदर सिमिलीज जो यूज की गई है वो है like rootless weeds, like bottle bits on stone, like catacombs. Catacombs मैंने बताया ना रास्ता जिसमें जो अंधेरे से भरा हुआ होता है मंदिर तक पहुंचने के लिए। As big as a dome, dome जो होता है हमारा क्या होता है, छज्जा होता है, गोलाकार छज्जा, ठीक है। ट्रांसफर्ड एपिथेट कौन सा है, इसके अंदर ऐसी कौन सी चीज है कि जहां पर आपकी दया जो है आपके अंदर से ट्रांसफर होगी बच्चों तक, वो है ग्नैरलैंड डिजीजेस। तो ये जो है कि ये जो बीमारियां हैं, ये जो एक दुख की बीमारी है इनके अंदर, ये एपिथाइट करती है कि आप उनके दुख को समझें। और सिंबल है weighted down head, endless night, language in the sun.
यानी कि ये जो शब्द है ये सिंबल है वेटेड डाउन हेड यानी कि उनका सर झुका हुआ है। किस लिए? क्योंकि उनके अंदर होप नहीं है। एंडलेस नाइट उनके पास क्या है? सूरज की रोशनी जैसा नहीं, कोई अपॉर्चुनिटी नहीं है उनके पास। And language in the sun का मतलब जो मैंने आपको बताया कि उनके अंदर वो हिम्मत आ जाएगी अगर वो फ्री एक्सप्लोर कर पाते हैं पूरी दुनिया को तो। तो ये था हमारा, ये थी हमारी poem an elementary classroom school classroom in the slum क्या, जो कि लिखा था किसने? स्टीफन स्प्लेंडर ने स्प्लेंडर बोल रहा हूँ सॉरी स्पेंडर ने एल नहीं है स्टीफन स्पेंडर ने। आई होप आपको ये समझ में आ गया होगा, बाकी आप एक बार बुक से भी ये पोएम ज़रूर पढ़ें और कोई भी डाउट होता है तो प्लीज़ मुझे बताएं। And thank you for your time.